अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर की घोषणा के बाद गोरेवाड़ा चिड़ियाघर में उच्च गुणवत्ता की सुविधा प्रदान करने का प्रयास किया जा रहा है। इन सुविधाओं का निर्माण चार चरणों में किया जाएगा और संरक्षक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने आज प्रशासन को सौंप दिया।
आज गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर में संरक्षक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने वरिष्ठ अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। विधायक राजू परवे, संभागीय आयुक्त डॉक्टर संजीव कुमार, नगर महाप्रबंधक ऋषिकेश रंजन, वन विकास निगम के प्रबंधक निदेशक एन वासुदेवन, गोरेवाड़ा परियोजना के मंडल प्रबंधक पी बी पंचभाई, आर्किटेक्ट अशफाक अहमद आदि उपस्थित थे। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे राज्य में पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए प्रयास कर रहे थे और अधिकारियों को गोरेवाड़ा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर की पूरी योजना पेश करने के निर्देश दिए। गोरेवाड़ा विकास परियोजना द्वारा धन के लिए भेजे गए प्रस्ताव को कैबिनेट की बैठक में पर्यटन मंत्री द्वारा पेश किया गया। मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित किए जाने के बाद चिड़ियाघर के लिए आवश्यक धन विभिन्न चरणों में उपलब्ध होगा। उन्होंने कहा कि इससे प्राप्त होने के बाद चरणों में उच्च गुणवत्ता वाली सुविधाएं यहाँ स्थापित की जाएगी। उन्होंने कहा कि पहले चरण में पर्यटन सुविधाओं का काम पूरा हो चुका है और जल्द ही दूसरे और तीसरे चरण में सुविधाएं देने का प्रयास किया जाएगा। पहले चरण में बाघ, तेंदुआ, भालू और हिरन सहित चार जंगल सफारी शुरू की गई है। अगले चरण में अफ्रीकी सफारी के लिए काम शुरू करने का प्रस्ताव है। पालक मंत्री ने कहा कि इस काम को एक साल के भीतर पूरा करने का प्रयास किया जाएगा। राज्य में पर्यटन विकास को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। राज्य सरकार राज्य के विभिन्न पर्यटन स्थलों पर प्रभाव बढ़ाने के लिए प्रयास कर रही है। गोरेवाड़ा इंटरनेशनल जूलॉजिकल गार्डन को उम्मेद के हरला, पेंच और अन्य अभ्यारण्यों के बाद नागपुर में शुरू किया गया है। पक्षियों के लिए आरक्षित स्थान के साथ गोरेवाड़ा में एक पक्षी पार्क स्थापित करने के लिए एक प्रस्ताव बनाया जाना चाहिए। उन्होंने अफ्रीकी सफारी, जल उपचार संयंत्र जैसे विभिन्न विकास कार्यों के लिए वित्त पोषण के लिए संयुक्त प्रस्ताव तैयार करने और इसे पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे को भेजने का निर्देश दिया। संभागीय आयुक्त डॉक्टर संजीव कुमार, नगर आयुक्त राधाकृष्णन बी, जिला कलेक्टर रविंद्र ठाकरे ने संग्रहालय का निरीक्षण किया और क्षेत्र में विकास कार्यों की समीक्षा की।